नाबालिक बना महिला की हवस का शिकार पाँच बच्चों की मा के प्रेम जाल में फसा नाबालि योन शोशड के आरोप में जेल गई महिला कच्छा नो का एक छात्र जिसके अस्मिता एक पाँच बच्चों की मा ने लूट ली उसने नाबालिक को पहले अपने प्रेम जाल में फसाया इसके बाद घर से बहला फुशला कर भगा ले गई आरोप है कि महिला ने छात्र को नसीला पदार्थ खिला कर उसके साथ दुशकर्म किया मामला चित्रकूट जिले के राजा पुर्थाना छेत्र के एक गाउ का है जहां 18 अप्रेल 2022 को कक्छानव में पढ़ने वाला छात्र अचानक गायब हो जाता है घबराया परिवार उसकी खोज में लग जाता है परिवार आरोप लगाता है कि पडोस की रहने वाली पांच बच्चों की मा छात्र को अपने साथ बहला फुशला कर भगा ले गई परिजन पुलिस में जाकर इसकी शिकायत करते हैं जिसे पुलिस गंभीरता से नहीं लेती इसके बाद परिवार अदालत के दरवाजे तक पहुँच जाता है और अदालत आरोपी महिला के खिलाफ मुकदमा धर्ज करने का आदेश देते हुए राजा पुर्थाने को महिला को गिरफतार करनी का निर्देश दिया जिसके बाद पुलिस ने महिला को गिरफतार करते हुए मामले का जो खुलासा किया उसे सुनकर हर कोई हैरान रह गया फिलाल पुलिस ने पीडिच छात्र को बरामत कर लिया है आरोपी महिला को नाबालिक के साथ योन्शोशन करनी के आरोप में जेल भेज दिया गया है अभी तक आपने किसी महिला को इस तरह के अपराद का शिकार होते खूब सुना होगा लेकिन चित्रकूट के राजापुर्थाना छेत्र में जो घटना हुई उसे सुनकर हर कोई हैरान रह गया